एस्ट्रोनॉट sunita williams space से वापस धरती पर कब और कैसे लौटेंगी, इसे लेकर धरती पर मंथन चल रहा है। पिछले हफ्ते ही अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने कहा था कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में फंसे सुनीता विलियम्स और बैरी विल्मोर को अगले साल फरवरी में spacex के क्रू dragon फ्लाइट के जरिए वापस लाया जाएगा। जून में विलियम्स और विल्मोर boeing starliner से इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन गए थे और उनको एक हफ्ते में वापस आना था, लेकिन तकनीकी दिक्कतों के कारण उनका स्पेसक्राफ्ट वापस धरती पर नहीं आ पाया। नासा के मुताबिक एस्ट्रोनॉट्स को किसी तरह का रिस्क ना हो, लिहाजा starliner बिना क्रू मेंबर्स के ही वापस धरती पर लौटेगा। फिलहाल नासा और spacex क्रू dragon के लॉन्च से पहले कई तरह की चीजों पर काम कर रहे हैं। उदाहरण के तौर पर सीटों को फिर से रिकन्फिगर करने के साथ-साथ अतिरिक्त सामान ले जाने पर भी काम हो रहा है। आइए अब आपको क्रू dragon की खासियतें बताते हैं। क्रू dragon spacex के dragon 2 स्पेसक्राफ्ट के दो वेरिएंट्स में से एक है, जिसे आंशिक रूप से फिर से इस्तेमाल किया जा सकता है। दूसरे वेरिएंट का नाम है कार्गो dragon. जैसा कि नाम से पता चलता है, क्रू dragon मुख्य रूप से एस्ट्रोनॉट्स को आईएसएस तक पहुंचाता है और कार्गो dragon स्पेस स्टेशन तक कार्गो की सप्लाई करता है। spacex ने क्रू dragon को नासा के उस प्लान के हिस्से के तौर पर बनाया था जिसके तहत स्पेस एजेंसी की तरफ से 2011 में अपने स्पेस शटल को बंद करने के बाद अमेरिकी कंपनियों को स्पेस स्टेशन की उड़ानें सौंपने की योजना थी। क्रू dragon का आईएसएस के लिए पहला मिशन 2020 में हुआ था, जब इसने चार अमेरिकी और जापानी अंतरिक्ष यात्रियों को स्पेस में पहुंचाया था। अब तक स्पेसक्राफ्ट ने नासा के लिए स्पेस स्टेशन पर आठ क्रू रोटेशन मिशन पूरे किए हैं। क्रू dragon की क्या हैं खासियतें? क्रू dragon में दो हिस्से होते हैं। पहला फिर से इस्तेमाल किए जाने वाला स्पेस कैप्सूल और दूसरा एक्सपेंडेबल ट्रंक मॉड्यूल। बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक कैप्सूल में सोडियम ड्रैको थ्रस्टर्स लगे हैं जो व्हीकल को ऑर्बिट में ले जाते हैं। हर ड्रैको स्पेस के वैक्यूम में 90 पाउंड का फोर्स पैदा कर सकता है। रिपोर्ट में कहा गया है कि ट्रंक में सोलर पैनल, हीट हटाने वाले रेडिएटर, सामान रखने की जगह और इमरजेंसी में स्टेबिलिटी देने के लिए पंख लगे हैं। स्पेसक्राफ्ट को फॉल्कन 9 रॉकेट के जरिए स्पेस में भेजा जाएगा, जो सीधे आईएसएस तक पहुंच जाएगा। Falcon 9 reusable two stage rocket है जिसे spacex ने बनाया है। कैसे वापस आएंगे एस्ट्रोनॉट्स? स्टारशिप मिशन की हार्डवेयर एंड ऑपरेशन की डायरेक्टर जेसिका जेंसन ने कहा, dragon में जीपीएस सेंसर्स लगे हैं। इतना ही नहीं, ये कैमरा और इमेजिंग सेंसर्स से भी लैस है। जब एस्ट्रोनॉट्स धरती पर लौटेंगे तो स्पेसक्राफ्ट आईएसएस से हटेगा और उसका ट्रंक कैप्सूल से डिटैच होकर वातावरण में ध्वस्त हो जाएगा।
इसके बाद कैप्सूल डीऑर्बिट बर्न करेगा, यानी वो प्रक्रिया जब स्पेसक्राफ्ट के वेग को कम करने के लिए थ्रस्टर्स का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे वह धरती के वायुमंडल में दोबारा एंट्री कर सके। रीएंट्री के बाद कैप्सूल खुद को धीमा करने के लिए चार पैराशूट खुलते हैं। आखिर में स्पेसक्राफ्ट समुद्र में गिर जाएगा, जहां से उसे एक जहाज के जरिए वापस लाया जाता है।